नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे chatgpt जो भी नया अभी लॉन्च हुआ है। ये एक एआई है जो मशीन लर्निंग पे काम करता है और आपको आउटपुट देता है। आ, कुछ एल्गोरिदम्स जो हमारे पास पहले से लिखी हुई लिखी हुई होती हैं उसी के बेसिस पे। तो आज हम इसका टेस्ट करेंगे कि ये आ, कैसे काम कर रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले हम चलते हैं। आ, मैंने यहाँ पर लिखा, पहले सबसे पहले मेरा क्वेश्चन था, आई होप कि आप लोगों को मेरी स्क्रीन दिख रही होगी। Okay, how to organise a cricket tournament. Okay, तो इसने इसके बारे में लिखा है ऑर्गेनाइजिंग अ क्रिकेट टूर्नामेंट, इतना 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 इतना। ठीक है, ये बिल्कुल सही लिखा हुआ है। अब हम चलते हैं हिंदी में। Essay on cow in easy language in Hindi. ठीक है, अब इसका आउटपुट देखते हैं क्या इसने दिया है। तो दोस्तों इसने मुझे तीन बार इसका आउटपुट दिया था। मैंने यहाँ पे यहाँ पर देख रहे होंगे थ्री बाई थ्री लिखा हुआ है। तो मैंने सोचा आप लोगों से शेयर करता हूँ। तो इसका जो पहला था, हाँ पहला है, गाय हमारे देश का एक प्रमुख पशु है। ठीक है, बहुत बढ़िया। इसे धन की मालिका कहा जाता है। ठीक है, गाय हमेशा हमारे परिवार के हितों में होती है और हमें उनसे पूर्णतः दुल्हन है, क्या लिखा है, दुल्हन लिखा है, पूर्णतः दुल्हन और दुग्ध प्रदान। गाय हमेशा हमारे परिवार के हितों में होती है और हमें उनसे पूर्णतः दुल्हन, ये दुल्हन शब्द कहाँ से आ गया, और दुग्ध प्रदान करती है। पहले तो यहाँ फेल हो गया ये chatgpt। और आगे आ, आगे देखते हैं आगे क्या लिखा हुआ है। गाय का दूध हमेशा हमारे खाने में होता है। ठीक है, इसके अलावा उससे पकौड़े, दूध से पकौड़े बनाओगे, पकौड़े, मक्खन, मक्खन तो ठीक है, गुलाबी और अन्य वस्तुएं भी बनती हैं। गाय की ऊंची तरह की उंगलियां और बड़े बड़े होंठ हमें उसके मुंह में हेल्प करते हैं। <laughs> क्या लिखा है?
भाई दस में दस नंबर भाई।
गाय की पेशकश हमेशा हमारे त्योहारों और विविध उत्सवों में होती है। गाय की देवी विशेषता हमारे भारतीय के लिए महत्वपूर्ण है। चलो ये तो कुछ तब भी कुछ एक लेवल पर ठीक लग रहा है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है इसका। ये दूसरा आउटपुट ये था, गाय एक बहुत ही महत्वपूर्ण पशु है। ठीक है भाई, इसके बड़े बड़े शरीर, चमकीली आँखें हैं और हमेशा खुश रहने वाली हँसी इसे एक दोस्तीपूर्ण पशु बनाती है। भाई वो मारती नहीं है गाय ना, गाय बहुत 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 अच्छी होती है, ठीक है।
हम्म, भाई सही सही है सही है।
गाय हमारे कुछ मुख्य खाद्य उत्पादों की उत्सवनी उत्सवनी के स्रोत होती है, जैसे दूध, मक्खन, घी और चना है। चना? चना गाय से आता है क्या?
हाँ भाई तो भाई अब जब chat अब भाई जब chatgpt ने लिखा तो आता ही होगा।
चना गाय से गाय से कैसे चना आता है? चना गाय से तो नहीं। <laughs> इसके अतिरिक्त गाय के दूध से बने उत्पादों की मार्केट में बहुत महत्वपूर्णता है, ठीक है। गाय के अनेक फायदे हैं। इसका दूध मनुष्य के शरीर के विभिन्न पोषण तत्वों को पूर्ण करने में मदद करता है। ये तो बिल्कुल सही लिखा हुआ है। इसके घी से बने उत्पादों की मार्केट में बढ़त महत्वपूर्णता है। चलो ये भी सही है, ठीक है। अब इसका नेक्स्ट आउटपुट देखते हैं, तीसरा वाला। गाय, मैंने दोस्तों मैंने क्या किया, यहाँ पर एक बटन दिया हुआ है रीजनरेट का, तो उसको मैंने क्लिक कर दिया था। अभी मैं दोबारा इसको क्लिक करूँगा, इसका नेक्स्ट आउटपुट भी हम लोग आपके सामने देखेंगे। तो इसका तीसरा है, गाय एक बहुत ही महत्वपूर्ण पशु है, इसके बलिदान हमारे दैनिक जीवन के लिए बहुत ही जरूरी है। <laughs> गाय बलिदान दे रही है।
यहाँ सब लोग गाय बचाना चाहते हैं बलिदान करा रहा है।
गाय हमें दूध, गुदा, छोटे कपड़े और अन्य वस्तुएँ प्रदान करती है। क्या ड्रामा लिखा हुआ है। गाय के दूध से हमें पूरे पर्वतों तक पहुँचने वाले महान श्रृंखलाओं के द्वारा प्रबलित किए जाने वाले उत्पादों को तैयार किया जा, जा सकता है।
पर वो तो
भगवान जाने क्या लिखा है। गाय के गुदे से बने सफेद गुदे से अन्य उत्पादों को भी तैयार किया जा सकता है।
गाय के गुद्दे से बने
पता नहीं क्या क्या लिखा है भैया ने।
हम्म,
गाय के पूजन की परंपरा भी हमारे देश में कई वर्षों से है। इससे इसे हमारे पूज्य पक्ष में अत्यंत महत्वपूर्ण माना जा सकता है। ठीक है, अब दोस्तों मैं इसको दोबारा रीजनरेट करता हूँ, देखते हैं दोबारा क्या लिख के आता है, क्योंकि कोई ये ना कह दे कि हो सकता है हमने कॉपी पेस्ट कर दिया हो। फिर चेक करते हैं। यहाँ पे दोस्तों ये chatgpt फेल हो रहा है <laughs> और उसको और ज़्यादा मतलब इसके जो इंटेलिजेंस है इसको और बढ़ाने की ज़रूरत है। आ, देखते हैं आपकी क्या लिखता है यहाँ आप लोगों के सामने। चौथा आउटपुट इसका क्या आ रहा है।
थोड़ा टाइम लेगा ये। ठीक है, अब शुरू हो गया। गाय एक प्रमुख पशु है, वो तो हम सबको पता है। इसे हम पालते हैं, बहुत बढ़िया। और इससे हम दूध, गुड़क गुड़क क्या होता है? घी, मछली, भाई इसमें मछली लिखा हुआ है भाई।
मल्टीप्लिकेशन और
गुड़क, घी, मछली और अन्य उत्पाद <laughs> मिलते
और अन्य उत्पाद मिलते हैं। गाय को
गाय को भगवती माना जाता है <laughs> और इसे हमारे धर्मों में बहुत महत्व दिया गया है। ठीक है। <clears throat> गाय एक सुंदर और उत्तम व्यक्तित्व वाली पशु। <laughs> इसे हम दोनों हाथों से पकड़ते और इससे हम बहुत मदद, और इससे हमें बहुत मदद मिलती है। गाय गाय की हमारी परफॉर्मेंस को बेहतर गाय को हमारी परफॉर्मेंस को बेहतर बनाने में मदद करती है।
गाय को हमारी परफॉर्मेंस को बेहतर हाँ, हमें गाय के
पता नहीं कैसे। हमें गाय की हिफाजत करनी चाहिए और इसे हमारे पालन पोषण से बचाना चाहिए।
मतलब हम इसका पालन पोषण ना करें।
मतलब हम पालन पोषण ना करें, ये ये भी एआई हो जाएगी, ये भी ऑटोमेटिक पल जाएगी।
इससे अच्छे
हम, हमें इसे अच्छे पालन वाले और खुशहाल रखने के लिए कुछ करना चाहिए। हाँ ये बात तो सही है, गवर्नमेंट को कुछ करना चाहिए। इसे पोषण से हमारे ग्रामों और बस इतना ही बताया। चलो एक बार फिर देखते हैं, फिर देखते हैं एक बार।
कोई शॉर्ट वीडियो बना तो बड़ा क्या
चलने दो। हम एआई को बेसिकली टेस्ट कर रहे हैं कि एआई हाँ chat basically हम लोग chatgpt को चेक कर रहे हैं कि अगर बच्चे इसमें से कॉपी पेस्ट करते हैं और उन लोग को कुछ होमवर्क मिलता है कि गाय पे निबंध लिख के आओ <laughs> बच्चे के यहाँ से कॉपी ना कर लें <laughs> और फिर उनकी कुटाई हो जाए।
टेस्टिंग ऑफ़ artificial intelligence
गाय एक बहुत ही महत्वपूर्ण जीव है। भाई अब नया आउटपुट। ये हमारे देश भारत में बहुत पुराने समय से पाले जाने वाले जीवों में से एक है। बहुत बढ़िया, शाबाश शाबाश, गुड गुड। गाय हमारे कुछ प्रमुख उपजों में से एक है, जैसे मूंगफली, चना, सूरजमुखी और
कभी चना कभी गुदा कभी मूंगफली कभी चना।
<laughs> मछली, चना, क्या क्या छाप रहा भैया chatgpt. गाय एक हार्दिक प्रेमी और उत्तम सहायक भी है, या परंतु हमारे लोगों द्वारा अधिकतर पालतू पालतू जाने वाली जीवों के दौर पर दुर्लभ दुर्लभ दिखती है, लेकिन इसे पालने का तरीका सही तरीके से नहीं मालूम होता है। अच्छा। फिर गाय के दूध से बने उत्पादों की मांग दुनिया भर से भर में बढ़ रही है। इसे खाने पीने और तैयार करने के लिए उपयोग किया जाता है। गाय की महत्वपूर्ण, बस इतना ही लिखा है दोस्तों उसने। तो दोस्तों फाइनली ये जो है chatgpt यहाँ पे आपका फेल हो गया है, क्योंकि ये हिंदी में जो इसका ट्रांसलेशन है वो भी गलत है, और जो इसने गाय से संबंधित जो भी चीज़ें यहाँ पे लिखी है, कभी चना, कभी मूंगफली, कभी सूरजमुखी सूरजमुखी, कभी कुछ कभी कुछ, तो वो चीज़ें भी गलत हैं। तो मुझे लगता है कि इन लोगों को थोड़ा थोड़ा ठीक करना चाहिए।
अंग्रेज़ी में टेस्ट करो इंग्लिश में टेस्ट करो।
अब हम एक काम करते हैं, इसको हम इंग्लिश में लिखते हैं सेम को।
इंग्लिश में इंग्लिश देखते हैं।
ऐसे हाँ हम same same to same paste करते हैं। आ, बस। देखते हैं अब ये इंग्लिश में क्या लिखता है। The cow is very important element animal ठीक है। It has been domesticated and raised by people in India for very long time ठीक है। Cow are a source of important products such as milk, cheese, butter and dung बहुत बढ़िया। Which is used as a fuel and fertilizer बहुत बढ़िया। Cow are uh, affectionate animal and make great companion. However, they are often considered weak and helpless by people. But that is mostly because they are not properly taken care of. When given proper care, cow can be very strong and hard working. अच्छा काउ को स्ट्रॉन्ग और एंड हार्ड वर्किंग बनाने की कोशिश कर रहा है ये AI. The, the demand of cow's milk and dairy product is increasing worldwide. The cow's milk is using for drinking, cooking and making other products. Despite its importance, many people do not understand the correct way to take care of cows. In Hinduism, the cow is considered scared and scared and is worshipped. Scared क्यों लिखा हुआ है? Sacred. Okay. Cows are seen as a symbol of wealth, strength, and Mother Earth. <clears throat> They are also seen as source of food and the uh, and as provider of dairy milk. Oh, sorry, dairy products. In conclusion, the cow is valuable animal that play a crucial role in many aspect of life. It is important that ठीक है। तो इसका मतलब दोस्तों ये हुआ कि इंग्लिश में इसका आउटपुट सही है और 95 परसेंट तक हम सही बोल सकते हैं, क्योंकि एक लाइन जो इसने यहाँ पे लिखा हुआ है cow can be very strong and hard working, तो मुझे लगता नहीं कि काउ के लिए स्ट्रॉन्ग एंड हार्ड वर्किंग की यहाँ पर ज़रूरत है, शायद पता नहीं लिखना चाहिए कि नहीं लिखना चाहिए। बाकी चीज़ें इसने सही लिखी हैं। ठीक है दोस्तों, हम आगे और भी चेक करेंगे एआई का, फिर इसमें अपलोड करेंगे, आप लोग आप लोग भी इसको चेक कीजिएगा। Thank you.